विल्कम टू माई यूट्यूब चैनल लेटाइस जाबस इंड स्कालरशिप्स इस वीडियो में आपको बताऊंगा के साई यूटी में अभी जो जाबस आई हैं उनकी क्या रॉकार्मेंट से किसे अपलाई करना है इसकी लास्ट डेट क्या है यह सब कुछ में आपको इस वी सेल्फ एक्सपीरियंस डिबंदे जो है ना वो चाहिए मुक्तलिफ आसामयों के लिए तो इसमें मैं आपको बताऊंगा तो कैसे अपलाई करना है इसमें पहली पोजिशन जा हुए वो सीनियर लेक्शर पेडियार्टिक यूरलाजी की है और इसमें आपकी यूरॉलाजी यह पेडेर्टिक सर्जरी उसके बात सेर् लेक्शर नेफ्र लॉडटी में आपकी वालिफिकेशन एफ सीपहस और क्वालिफिकेशन इन आकिलीन ऐख्रजाएंग उनको प्लाइब ही जया जिए कौ लाइबराई जी के शिहूए है तो मेंदीकल IT Skills and professional library software such as Koha, Siridinics, Symphony and DeEspace. Additional addition candidates should have knowledge of Mars and excellent in managing online resource books, journals and medical databases. उसके पार, Trainee Medical Physicist, इसमें आपकी qualification है FCPS MSC, और फॉर येस बीएस डिगरी इन फिजिक्स फ्रामरेका अगनाई यूनस्टी और इसके बाद फिले वोटोमस्ट ये पॉस्ट है इसमें आपकी इंटरमीडियर साइंस विट्टू येर्स एक्सपीरियंस इन फिले बो टॉमी डिप्लोम आफसेंद मेडिकल फेकल्टी विल भी प्रेफर्ड उनको दे जाएगी उसके बाद है डाइबेट्स एजुकेटर इसमें आपकी क्वालिफिकेशन फाम डी विट्वन येरे रिलेम्ट एक्सपीरियंस उसके बाद सीचिटी वी अप्रेटर उनकों इंटरमीडियर मिनिम्म त्री येस एक्सपीरियंस है सीचि इसमें आपकी क्वालिफिकेशन एमस मेडिकल फिजिक्स बीएस फिजिक्स विट मिनिम्मम त्री एस मेडिकल है इसमें आपको अप्लाइ करने के लिए जो है अगर आप इंट्रेस्टेड हैं जोइनिंग इनकी टीम में जोइनिंग करने के लिए तो आपको जो है ना अपनी अपडेटेड रिजियूम जो होगी वो यूमन रिसोर्स डिपार्मेंट इस इन इस्टिटूट आफ यूरलाजी एंड ट्रांस्मिशन इसमें वेजने पड़ेगी ट्रांस्मिशन और यह सि यूटी एट जीमेल डाट काम 10 जुलाई 24 तक आप इसमें अपलाई कर सकते हैं इसमें सिर्फ शार्लिक्स कैंडिडेट्स जो होंगे उनको टेस्ट और इंटर्व्यू के लिए बिलाए जाएगा यह मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो काइंड लीज को लाइक कमे साथ में सबस्क्राब करनें तेंक यू जजाका लाएगा